अस्सलाम वालेकुम, Instrument Solutions चैनल से मैं हूँ तुहिन। तो आज एक नया वीडियो लेके आपके पास चला आया। तो ये आज का वीडियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। तो आज आपको दिखाऊंगा cold and hot loop check आप लोग कैसे करेगा। तो एक्चुअली ये loop checking का पहले आपको हमारा जो ये जो पूरा सिस्टम है, ये सिस्टम के बारे में थोड़ा आइडिया रहना चाहिए, फिर आप लोग loop checking कर सकते हैं। तो हमारा पास ये जो पूरा सिस्टम है, पहले आपको मैं ये सिस्टम को थोड़ा देखा दे रहा हूँ, फिर हम लोग loop checking स्टार्ट करेंगे। तो मैं फील्ड से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो इधर आप लोग नीचे देख रहे हैं P T, L T, then F T, ऐसा बहुत सारा ट्रांसमीटर रहेगा हमारा प्लान में। तो ये सारा ट्रांसमीटर एक जेबी में जाएगा। तो ये है हमारा फील्ड का जेबी है। तो ये जेबी में कैसे जाएगा, हमारा ट्रांसमीटर से जेबी तक टू पेयर नहीं तो वन पेयर का केबल जाएगा। ये है हमारा ब्रांच केबल, एक एक ट्रांसमीटर के लिए एक एक केबल जाएगा हमारा ट्रांसमीटर में जेबी से। तो ये हमारा ट्रांसमीटर में एक्चुअली वन पेयर कनेक्ट होगा। देन हमारा जो जेबी है, ये जेबी में एक साइड में कनेक्ट होगा हमारा ट्रांसमीटर का केबल और दूसरा साइड में कनेक्ट होगा हमारा जो मार्शलिंग कैबिनेट है डीसीएस का, वो मार्शलिंग कैबिनेट का केबल। तो ये जो मोटा वाला आप देख रहे हैं, ये हमारा मार्शलिंग कैबिनेट से आ रहा है केबल। ये है पेयर केबल। ये केबल एक्चुअली ट्वेल्व पेयर का भी हो सकता है, eight pair, then six pair, four pair का भी हो सकता है। ये हमारा मार्शलिंग कैबिनेट से आ रहा है। देन आने के बाद मार्शलिंग कैबिनेट में हमारा एक साइड में ये केबल कनेक्ट रहता है पेयर केबल, और दूसरा साइड में हमारा इंटरनल जो केबल है वो केबल हमारा जा रहा है उधर से बैरियर में। तो मार्शलिंग कैबिनेट में बैरियर रहता है और ये बैरियर के बाद में एल्को बोर्ड रहता है। तो ये एल्को बोर्ड से हमारा एल्को केबल जा रहा है एक सिस्टम कैबिनेट में। तो ये जो सिस्टम कैबिनेट आप देख रहे हैं, ये सिस्टम कैबिनेट में एक्चुअली हमारा कार्ड रहता है, A I A O D I D O card रहता है। तो हमारा ये जो ट्रांसमीटर है, ये सारा transmitter actually A I card का अंदर रहता है। तो ये सारा सिग्नल हमारा ए आई कार्ड में रहेगा। देन हमारा सिस्टम कैबिनेट से एक इथरनेट केबल जाएगा जो हमारा डी सी एस में जाएगा, D C S P L C में। देन उधर जाने के बाद उधर से हम लोग हमारा कम्युनिकेट करेगा फील्ड तक। तो ठीक है, हमारा डी सी एस से इंस्ट्रूमेंट तक जो सिस्टम है, ये पूरा सिस्टम अभी आपको मैं अच्छे से समझा दिया। तो अभी हम लोग ये जो कोल्ड और हॉट लूप चेक कैसे करता है ये आपको दिखा दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ। तो कोल्ड लूप चेक ये एक्चुअली ऑफलाइन पे होता है। तो इसके लिए आ, हमारा जो मार्शलिंग कैबिनेट है, ये मार्शलिंग कैबिनेट से फील्ड जेबी देन हमारा इंस्ट्रूमेंट तक या हमारा कोल्ड लूप चेक होता है।
तो कोल्ड लूप चेक के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको एक मल्टीमीटर चाहिए। देन हमारा जो ये मार्शलिंग कैबिनेट है, ये मार्शलिंग कैबिनेट से हमारा फील्ड जेबी में केबल आ रहा है, देन फील्ड जेबी से हमारा इंस्ट्रूमेंट तक केबल जा रहा है। तो हमारा ये जो सारा इंस्ट्रूमेंट है, ये इंस्ट्रूमेंट का हिसाब से केबल शेड्यूल रहेगा। ये शेड्यूल देख के हम लोग को ये केबल का कंटिन्यूटी चेक करना पड़ेगा। पहले मार्शलिंग कैबिनेट से फील्ड जेबी, देन फील्ड जेबी से हमारा इंस्ट्रूमेंट तक कंटिन्यूटी चेक करना पड़ेगा। आप चाहिए तो मार्शलिंग कैबिनेट से इंस्ट्रूमेंट तक कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं। फिर इसमें हमारा कंटिन्यूटी मिल जाएगा तो हमारा केबल अच्छा है, मीन्स हमारा केबल शेड्यूल का हिसाब से हमारा केबल टर्मिनेशन हुआ। अगर हमारा मार्शलिंग कैबिनेट से इंस्ट्रूमेंट तक कंटिन्यूटी नहीं मिलेगा तो आपको मार्शलिंग कैबिनेट से फील्ड जेबी, देन फील्ड जेबी से इंस्ट्रूमेंट तक करना पड़ेगा। करके हम लोग को एक्चुअली चेक करना पड़ेगा हमारा ये केबल सही है कि नहीं। तो ये मल्टीमीटर से आप लोग क्वान्टिटी चेक कैसे करेगा, ये लेके मेरा एक वीडियो है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहिए तो देख सकते हैं। फिर इसका बारे में भी आपका अच्छा से आइडिया आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा कोल्ड लूप चेकिंग। अभी हॉट लूप चेक कैसे करेंगे, चलिए हॉट लूप चेक आपको दिखाता हूँ। तो ये हॉट लूप चेकिंग के लिए आपको एक मिली एम्पियर सोर्स चाहिए, नहीं तो Hart communicator चाहिए, नहीं तो आप सीमेंस का ट्रांसमीटर होगा तो ये सीमेंस का ट्रांसमीटर से भी आप हॉट लूप चेक कर सकते हैं। तो ये हॉट लूप चेक आप लोग कैसे करेगा, तो देखिए हमारा कोल्ड लूप चेक होने के बाद हमारा मार्शलिंग कैबिनेट में फ्यूज़ रहेगा, वो फ्यूज़ को लगा देने के बाद हमारा ये जो ट्रांसमीटर है ट्रांसमीटर ऑन हो जाएगा। तो सपोज हमारा ये जो प्रेशर ट्रांसमीटर है, ये प्रेशर ट्रांसमीटर का रेंज है जीरो टू हंड्रेड, मीन्स इसका फोर मिलियम्स में जीरो मिलेगा और ट्वेंटी मिलियम्स में ये हंड्रेड मिलेगा। तो हम लोग अभी हमारे पास Hart communicator रहेगा, तो ये Hart communicator से ट्रांसमीटर में लगा के four milliamps, then eight milliamps, twelve milliamps, then twenty milliamps, ऐसा मिलियम्स दे के डीसीएस में चेक करना पड़ेगा हमारा जो वैल्यू है ये प्रॉपर वैल्यू डीसीएस में आ रहा है कि नहीं। तो सपोज हमारा एट मिलियम्स के में ट्रांसमीटर में एक्चुअली वैल्यू मिलेगा ट्वेंटी फाइव बार, तो ये ट्वेंटी फाइव बार हमारा डीसीएस में आ रहा है कि नहीं वो चेक करना पड़ेगा। देन हमारा ट्वेल्व मिलियम्स में फिफ्टी परसेंट मीन्स फिफ्टी मिलेगा हमारा फिफ्टी बार, तो ये फिफ्टी बार हमारा इधर आ रहा है कि नहीं डीसीएस में ये चेक करना पड़ेगा। अगर ये सही से हो जाएगा तो मीन्स हमारा हॉट लूप चेकिंग ओके है। तो ये hot loop check actually online पे होता है, मीन्स हमारा ट्रांसमीटर में 24 वोल्ट आने के बाद ट्रांसमीटर ऑन हो रहा है, देन हम लोग ऑनलाइन पे लेके ट्रांसमीटर से डीसीएस तक इसको चेक कर रहा हूँ।
और हमारा जो कोल्ड लूप चेक है ये ऑफलाइन पे होता है। तो ये Hart communicator से आप लोग लूप चेक कैसे करेगा, then four to twenty milliamps का सोर्स से आप लोग सिमुलेट कैसे करेगा, देन इधर जो सीमेंस का ट्रांसमीटर है ये ट्रांसमीटर से भी आप लोग सिमुलेट कर सकते हैं, कैसे करेगा ये लेके मेरा अलग अलग वीडियो है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहिए तो ये भी देख सकते हैं, फिर इसका बारे में भी आपका अच्छा से आइडिया आ जाएगा। तो मेरा लगता है आज का वीडियो में cold loop check, then hot loop check और ये पूरा सिस्टम के बारे में आपको मैं अच्छा से समझा दिया। तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक दे के मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को ज़रूर ऑन कर दीजिए, तो फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।